सभी कुंभ राशि के भाई बहनों का सादर अभिवादन। आज हम जानने वाले हैं 18 साल बाद 18 दिनों के लिए वो कौन से कार्य हैं जो हम सोचेंगे और पूरे हो जाएंगे। इस बात की प्रूफ को सिद्ध करने के लिए इस चार्ट में हमने सिर्फ और सिर्फ कुंभ राशि लिखा है, किसी भी ग्रह को यहाँ पर इन्वॉल्व नहीं किया है, ताकि आपके समक्ष स्वयं ये लाइव प्रूफ दे पाएँ कि भाई कैसे ये परिवर्तन संभव है। देखिएगा, समझिएगा और जो आपको टेक्निक बताएंगे, जो आपको उपाय बताएंगे, उस पर काम कीजिएगा। निश्चय मानिए एक बहुत बड़ा परिवर्तन संभव है इस समय पर जो अभी चल रहा है। होगा क्या, 18 साल बाद जो हमने लिखा है उसको पहले पुष्टि करते हैं। राहु का ट्रांजिट एक राशि पर 18 महीने के लिए होता है। इस हिसाब से ये पूरे घर पर घूमते घूमते इनका साइकिल 18 साल बाद पूर्ण होता है और यही राहु आपके धन भाव पर उपस्थित है। अब जैसे ही आएगा 7 मार्च से लेकर के 26 मार्च का डेट, इस टाइम पर जो ग्रहों के राजकुमार हैं बुध, इनका गोचर भी आपके अपने राशि से छोड़ करके ये भी प्रविष्ट हो जाएंगे आपके धन भाव पर। अब राहु और बुध का एक कॉम्बिनेशन बन जाएगा। बुध यहाँ पर नीच के भी हो रहे हैं। अब इस स्थिति में आपने सुना होगा या कई आपने कार्यक्रम देखे होंगे जहां पर बुध का नीच का होना चूंकि आपके पंचमेश है, मानसिक अशांति को बढ़ा सकते हैं। आपके पंचमेश धन भाव पर है, धन संबंधी चिंता प्रदान कर सकते हैं। ये हमारे वैदिक एस्ट्रोलॉजी के अनुसार ये सत्य भी है। दूसरे तरफ से इसे जड़त्व योग कहा जाता है। लेकिन आज हम प्रयास करते हैं इसी जो कॉम्बिनेशन में कैसे हम सफलता को प्राप्त कर सकें, कैसे एक बेहद शुभ अवसर को निकाल करके अपने जीवन में अग्रसित करा पाएं, आज इस बात पर चर्चा होगी। ध्यान दीजिएगा, ये बुध आपके लिए योग कारक है और राहु देवता ऑलरेडी धन भाव पर बैठे ही बैठे हैं। सीधे इस कॉम्बिनेशन को पकड़ते हैं जो आपके दूसरे घर पर बना हुआ है। राशि देखिए कौन सी राशि है, 12 नंबर की राशि है, अर्थात हमने यहाँ पर 12 लिख लिया। अब जो ग्रह बैठे हैं उनको लिख लेते हैं, तो यहाँ पर राहु हो गए और यहाँ पर हो गए बुध देवता। अब ये तीन एक कॉम्बिनेशन बना है। 12 नंबर की जो राशि होती है वो हमारे जीवन में अवचेतन मन को प्रदर्शित करती है। ये हमारा अवचेतन मन है, 12 नंबर की जो राशि है कालपुरुष की कुंडली की, जो कि आपके धन भाव पर है। और राहु जो है वो बोलता है कि मैं असीमित ज्ञान हूं और साथ ही साथ कल्पना शक्ति हूं। हम कल्पना को जोड़ते हैं, अपने जो थॉट होते हैं उनको जोड़ते हैं राहु के संग में। और साथ में बुध जो हो गए ये हमारी बुद्धिमत्ता है और हमारी सोच हो गई। अब हुआ क्या, इन दोनों ही ग्रहों का प्रभाव इन 18 दिनों में, क्योंकि 7 तारीख को तो ये प्रवेश करेंगे ही और 26 तारीख को चले जाएंगे, जो बीच का डेट पड़ता है वो 18 दिनों का है। अब इस बीच में ये दोनों ही ग्रह देखेंगे आपके ठीक अष्टम भाव को। अष्टम भाव होता है परिवर्तन का। तो क्या इस टाइम पर परिवर्तन होना है? तो समझिएगा, हाँ होना है। कैसे होगा आप, आप इसे समझिए। अवचेतन मन पर हमें कार्य करने की आवश्यकता है, क्योंकि ये 12 नंबर की राशि अवचेतन मन है। राहु यहाँ बैठे हैं, अर्थात हमें कल्पना करना है, विजुअलाइजेशन में हमें कार्य करना है, एक, एक, एक काल्पनिक रूप से एक दर्शन करना है, क्योंकि बुद्ध हमारी बुद्धि है। अब जब हम कोई अच्छी बातों को विजुअलाइज करते हैं और उस राहु को हमने यूज़ कर लिया, इस कॉम्बिनेशन को हमने यूज़ कर लिया, तो वो हमारे साथ इवेंट शत प्रतिशत घटना घटित होगी। अब यदि कोई व्यक्ति बुरा कोई विचार अपने मन में रखे तो बुराइयों को अवशोषित करेगा, अर्थात ये जड़त्व योग काम कर जाएगा। और यदि इसी टाइम पर आप कोई शुभ संचार को अपने जीवन में लाते हैं, क्योंकि धन भाव पर बैठे हुए हैं, धन से जुड़े हुए कोई मामले आपके हैं, आप कोई बहुत बड़ी धनराशि चाहते हैं, तो ध्यान रखिएगा 5 मिनट सोने से पहले और 5 मिनट उठने के बाद आपको एक दार्शनिक रूप से कल्पना करना है मात्र। और उस कल्पना को कैसे करना है, एक विजुलाइज करना है आपको कि हाँ मैंने अपने उस धनराशि को प्राप्त कर लिया है, कर लिया है, करने वाला हूँ नहीं या मुझे प्राप्त होगा नहीं। हमने इस टेक्निक को यूज़ किया है, बहुत 100% काम करता है, इसका यूज़ ज़रूर कीजिएगा, शायद कोई बहुत अच्छा परिवर्तन निकल करके सामने आए। अब जिस समय पर आप इसे देखेंगे अपने मानसिक रूप से, उस समय पर आपके स्माइलिंग फेस होनी चाहिए, मुस्कुराता हुआ, और आप उसे ऐसा सोचेंगे कि मानो मेरे साथ वो घटना घटित हो गई है, मुझे वो बड़ी धनराशि प्राप्त हो गई है। और उस फील्ड में आपको काम भी करना है। सिर्फ भाई हमने तो सोच लिया, उसे विजुलाइज कर लिया, लेकिन यदि हमने काम नहीं किया तो वहाँ पर हमने 50% का यूज़ किया है, अर्थात हमें 100% रिजल्ट नहीं मिलेगा। अब यही प्रक्रिया आपको सुबह करना है कि उस धनराशि को प्राप्त करने के बाद आपके कर्जे चुकते हो गए हैं, कोई उस धन से कोई अच्छे कार्य करने वाले हैं, आप उस, उस पैसों का आप उपयोग कर पा रहे हैं। क्योंकि अष्टम भाव पर है, आप कोई परिवर्तन चाहते हैं अपने जीवन में, क्योंकि अष्टम भाव हमारे परिवर्तन का होता है, कोई बाधाओं का होता है, तो यदि कोई जीवन में बाधाएं हैं, उस बाधाओं से मुझे मुक्ति मिल गई है, चाहे वो स्वास्थ्य संबंधी भी हो सकता है, उस बाधाओं से मुझे मुक्ति मिल गई है और अब मैं अपने आप को बेहतर महसूस कर रहा हूँ, मेरे जीवन में सब कुछ अच्छा हो रहा है। सिर्फ सोचने में क्या जाता है, आपको स्माइल करके सोचना है मात्र। यकीन मानिए ये पूरे के पूरे बहुत काम कर, करता है ये अवचेतन मन की शक्ति जो है। इसके ऊपर में हजारों पुस्तकें लिखी जा चुकी हैं और लाखों लोग इसका लाभ उठा चुके हैं। अब यदि हम, हमको या तो पता नहीं है या तो हम इसका यूज़ करना ही नहीं चाहते। और इसका जब यूज़ हमने कर लिया 5 मिनट सोने से पहले और 5 मिनट उठने के बाद सुबह भी यही प्रक्रिया कीजिए, क्योंकि रात को जब हम सोते हैं तो हमारा शरीर तो सो जाता है, आंखें तो बंद हो जाती हैं, लेकिन हमारा अवचेतन मन निरंतर काम करने लगता है।
ब्रह्मांड के साथ में हमारी कनेक्टिविटी बढ़ जाती है। ओम शांति ओम मूवी का एक डायलॉग हमें याद आता है कि यदि आप पूरे शिद्दत से किसी चीज़ को पाने की अभिलाषा रखते हैं तो सारी कायनात उसे दिला जाने में सक्षम होता है या आपके लिए वो प्रभावी हो जाता है। तो अब समझिए, यदि हमने इसे कर लिया, हमने उस टेक्निक को यूज़ कर लिया, तो भाई हम हमने दिया क्या, हमने बलिदान क्या किया, सिर्फ सोचा हमने, और जैसा सोच होगा वैसा ही हमारा जीवन होगा। इस बात को मत भूलिएगा। जो भी कुछ भी आप इवेंट चाहते हैं, फैमिली लाइफ है, पारिवारिक जीवन है, वहां पर कुछ आप बेहतर चाहते हैं, उसको आप सिर्फ सोचिए, मुस्कुराते हुए सोचना है, ऐसे सोचना है कि मुझे प्राप्त हो गया। निश्चय मानिए कि पूरा ब्रह्मांड आपको उसे दिलाने में अपना मदद करेगा आपका। अपने आप आप कुछ बात सोचिए, किसी के बारे में आप सोचते हैं, किसी व्यक्ति विशेष के बारे में सोचते हैं, वो आपके पास है भी नहीं, या तो दो चार दिन के अंदर या तो उसी समय उस व्यक्ति को आप देख पाते हैं, आपका मिलना हो जाता है, या फिर किसी न किसी रूप से आपके फ़ोन के माध्यम से उसे आप प्राप्त कर लेते हैं, उनसे बातचीत हो जाती है। ये सब सिर्फ एक, एक, वो नहीं होता कि मतलब कि हाँ हमने ऐसा अचानक हो गया, ऐसा नहीं है। ये कोई अकस्मात होने वाली प्रक्रिया नहीं है, ये बल्कि ये प्रदर्शित करता है कि जो हम सोचते हैं वैसा हम बनते हैं। और शायद इसी कारण से ये समय आपके लिए इतना अनुकूल है, जहां पर मीन राशि पर, जो कि आपके धन भाव पर बुध और राहु का कॉम्बिनेशन है। पता है आपको प्रॉब्लम कहाँ है? प्रॉब्लम इस संसार में नहीं है, प्रॉब्लम बाहर नहीं होता, प्रॉब्लम तो अंदर होता है। हमारे यहाँ हमारे बुद्धिमत्ता में, हमारी सोच में प्रॉब्लम आ जाती है, जिसके कारण से हम अच्छा होते हुए देखना ही नहीं चाहते। और इसी कारण से हम जब कुंभ राशि का अपना जो पुराना वीडियो हमने बनाया तो सभी का कमेंट हम जरूर पढ़ते हैं। आप जितने भी कमेंट करते हैं, अच्छे कमेंट करते हैं तो भी हम पढ़ते हैं, बुरे कमेंट करते हैं तो भी पढ़ते हैं। और कई जगह कुछ लोग ऐसे भी लिखते हैं कि कुंभ राशि का कभी कुछ भी नहीं हो सकता, इनका जीवन दुर्भाग्य से परिपूर्ण है, ये अपने जीवन में अच्छा कर ही नहीं सकते। बड़ी पीड़ा होती है, बड़ी वेदना होती है हमें कि कुंभ राशि के स्वामी शनिदेव हैं, जो कि न्याय के स्वामी, जो कि कर्म प्रधान, जब कर्म प्रधान व्यक्ति ही ऐसा बोले तो बाकी औरों का क्या। याद होगा आपको, लाखों लोग ऐसे हैं इस संसार में जो कुंभ राशि के हैं और बहुत बड़ा पैसा बना रहे हैं, बहुत बड़ा अचीवमेंट प्राप्त कर रहे हैं अपने जीवन में। तो आप कैसे पीछे हैं? हमें वो हमें वो दुर्भावना रखना ही नहीं है कि हमारे जीवन में कुछ गलत होगा या गलत चल रहा है। मान लीजिए ठीक है आज गलत चल रहा है, मेरे स्वास्थ्य में ठीक नहीं है, मेरी नौकरी मुझे तरक्की नहीं मिल रही है, तो हमने सब उपाय कर लिया ना भाई, हमने अपना प्रयास भी कर लिया, तो यदि पाँच मिनट ये प्रयास भी कर लें तो हमारे जीवन में जाता ही क्या है हमारा। कोई पैसे नहीं लगने हैं, कोई हमें मेहनत नहीं करना है, सिर्फ सोए सोए हमें ये कार्य करना है। यकीन मानिए जीवन बहुत परिवर्तन हो सकता है। हमने अपने जीवन पर इसे, इस टेक्निक को लागू किया है अपने जीवन पर।
और आ, हमको 25 साल हो गए इस एस्ट्रोलॉजी के फील्ड में, लेकिन जो कुछ भी हमने प्राप्त किया है आज तक आपके समक्ष जो हम खड़े हैं इस एस्ट्रोलॉजी को आपको समझा रहे हैं, बता रहे हैं, इसका प्रभाव सिर्फ और सिर्फ हमारा अवचेतन मन था। हमने भी सोचा था कि एक बहुत बड़े पर्दे पर हम आएंगे, लोग हमें देखेंगे, हमारे ज्ञान को मानेंगे, और शायद इसी प्रयास की सार्थकता को लेकर के हम निरंतर किसी भी ग्रहों के नेगेटिव प्रभाव को नहीं, शायद इसके पॉजिटिव प्रभाव को हम खोज पाते हैं ताकि आपके जीवन को हम उन्नत बना पाएं। आपका एक, आप इतने सारे जो लोग हमें देख रहे हैं, एक सब्सक्राइबर भी हमारा ऐसा नहीं हो सकता जिसके जीवन को हम दुख से परिपूर्ण देख सकते हैं। हमारा निरंतर यह प्रयास रहेगा, आज भी रहेगा और हमेशा भी रहेगा कि कैसे आपके जीवन को उन्नत बना पाएं। और इसीलिए आपका और हमारा संबंध बहुत खास होगा। और इसका उपयोग कीजिए, अपने अवचेतन मन पर कार्य कीजिए, उस ख्वाब को देखिए जो आप वास्तव में बनना चाहते हैं, जो वास्तव में आप पाना चाहते हैं। परिवर्तन होकर रहेगा। उम्मीद है आप सबने इसे समझा है, आप सबने इसे जाना है। यदि आपने इसे समझा है, जाना है, मेरे समझाने का प्रयास यदि आपको सार्थक लगा हो, मेरे समझाने का तरीका यदि आपको सार्थक लगा हो, तो हर बार की भांति इस बार भी अपना प्यार भरा लाइक और कमेंट करना कभी मत भूलिएगा। और हाँ, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब भी कीजिएगा। पुनः एक बार फिर आप सभी का दिवस बहुत मंगलमय हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ जय श्री राम।